स्वागत है आपका YouTube channel online JK classes में। हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। सरकारी नौकरी की नई नोटिफिकेशन, नई सूचना सबसे पहले पाने के लिए और बिहार में जितने भी एग्ज़ाम होते हैं उसका question paper and answer key and उससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी होंगी इस चैनल पे आपको सबसे पहले देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन 2019, देखिए आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन 2019 साइंस विज्ञान, ठीक है। ये दसवीं कक्षा का एग्ज़ाम हुआ है जो कल साइंस का पेपर है। मैं आपको बता दे रहा हूँ कैसा क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। ये सेट ई का question paper है, ठीक है। सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन 2019 साइंस का पेपर है, विज्ञान का। टोटल फुल मार्क्स 80 होते हैं, दो घंटे पैंतालीस मिनट दिए जाते हैं, ठीक है। देख लेते हैं कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं और किसका कौन सा आंसर होगा, ठीक है। मैंने इसका आंसर भी निकाल के रखा हुआ है, एक अलग पेज पे लिखा हुआ है, ठीक है। मैं आपको बताने जा रहा हूँ, देखते हैं कौन सा आंसर होगा, कितना सही होगा आपका, कितना गलत होगा, ठीक है। बने रहे हमारे साथ, मैं बता दे रहा हूँ कौन सा आंसर सही होगा। चलिए मैं पार्ट वन से शुरू कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर वन पे मैं जाता हूँ, ठीक है दोस्तों। देखिए आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा सेक्शन ए, सेक्शन ए यहाँ पे दिख रहा होगा, खंड अ, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। इसमें टोटल 40 क्वेश्चन होते हैं और सभी एक मार्क्स के होते हैं। नंबर वन क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन मलेरिया परजीवी है? तो इसका आंसर हो जाएगा, मैं बता दे रहा हूँ इसका आंसर कौन सा होगा। मैं यहाँ पे पेज पे लिख के रखा हूँ सबका आंसर, ठीक है। मैं बता रहा हूँ इसका आंसर कौन सा होगा। तो देखिए इसका आंसर सेट ई का पहला आंसर होगा प्लाज्मोडियम, ठीक है। उसमें ऑप्शन देख लीजिए, प्लाज्मोडियम कौन सा है, वो आंसर हो जाएगा इसका प्लाज्मोडियम, ठीक है। देखिए इसमें आंसर हो जाएगा पहला का ए हो जाएगा, प्लाज्मोडियम इसका आंसर होगा, ठीक है। आप मिला लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टू, निम्न में से उत्तम ऊर्जा स्रोत कौन सा है? उत्तम सबसे ऊर्जा स्रोत कौन सा है? देखिए इसका आंसर कौन सा होगा। आप भी अपना कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताएं जो आपने टिक किया हुआ है, ठीक है। अगर कोई गलती होगा तो ज़रूर बताएं, ठीक है। मैं दूसरे का आंसर बता दे रहा हूँ कौन सा होगा। देखिए लाइन पे बने रहें। दूसरा का आंसर होगा बायोमास, ठीक है। देखिए दूसरा का आंसर हो जाएगा बायोमास। देख लेते हैं कितने ऑप्शन पे है।
ठीक है, देखिए ऑप्शन क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन हो जाएगा बायोमास, ऑप्शन नंबर डी सही है इसका। ठीक है, बायोमास। चलिए देखते हैं क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों में लिखा हुआ आता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री, सल्फर परमाणु की महत्तम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? ठीक है, तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा होगा, कौन सा सही है। तो इसका आंसर होगा छः। ठीक है, देखिए इसका थ्री का आंसर हो जाएगा सिक्स। ठीक है, C option number C answer हो जाएगा सही इसका। क्वेश्चन नंबर चार पे आते हैं, मानव हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी चार। ठीक है, मानव हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी होती है? तो चार होती है। ठीक है, देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ऑप्शन में है, यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही है। उसके बाद पांचवा है, पांचवा मातृजीवी होगा। देखते हैं क्वेश्चन कौन सा है पांचवा। ठीक है, ये चौथा हो गया। देख लीजिए इसमें वन टू थ्री फोर चार क्वेश्चन है एक पेज में। चलते हैं पांचवें क्वेश्चन पे। देख लेते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देखिए मैं आपको question paper दिखा दे रहा हूँ, हो सकता है इसमें कोई क्वेश्चन ना हो। ठीक है, फ़ोटो लेने में छूट गया हो, आप क्वेश्चन मिला लें, अगर आपके पास क्वेश्चन होगा तो देख सकते हैं। और मैं बता दे रहा हूँ इसका आंसर एक अलग पेज पे लिखा हुआ है, आप मिला लीजिएगा। ठीक है, ऐसे मिलाने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है, मैं क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ आपको लाइन बाई लाइन, आप देख लें, आप खुद से भी मिला सकते हैं। सेक्शन ए में क्वेश्चन चार तक है। ठीक है, पाँच छः सात वो क्वेश्चन नहीं मिल रहा है। ठीक है, अब देखते हैं सेकंड, सेकंड टाइप के क्वेश्चन जो होते हैं, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, यहाँ पे लिखा गया है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, इसमें छः क्वेश्चन होंगे और सभी एक नंबर वाले होंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन मैं पढ़ के सुना दे रहा हूँ, देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पे।
मानव नेत्र का स्वच्छ नामांकन आरेख खींचें। ठीक है, नेत्र का आँख की फिगर बनानी थी। क्वेश्चन नंबर टेन में है, देखिए आर वन आर टू को जोड़ा गया है, सिद्ध करें कि आर वन बराबर आर वन आर टू, सिद्ध करें। ठीक है, प्रूफ दैट वाला है ये, देख लीजिए ऐसा क्वेश्चन आया है ये। देखिए ये क्वेश्चन यहाँ पे दिया जा रहा है, विद्युत ऊर्जा का व्यवहारिक मात्रक क्या है। ठीक है, इसका ऑप्शन देख लीजिए, इसका ऑप्शन भी दिया गया है, मैं वहाँ पे पेज पे लिख कर रखा हूँ, देख लीजिएगा, उसमें से मिला लीजिएगा। इसका आंसर हो जाएगा वाट पर घंटा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। सामान्य नेत्र के लिए दूर बिंदु है, ऑप्शन इसमें चार दिया गया है, जो सही होगा उस पर टिक लगा लीजिएगा। ये जो टिक लगा हुआ है जरूरी नहीं है कि सही होगा, आप देख लीजिएगा कौन सा सही है। क्वेश्चन नंबर बारह, हाइड्रोजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध बनते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह पे देखते हैं। कौन अंत अस्त्रावी और बाह्य अस्त्रावी ग्रंथि जैसा कार्य नहीं करता है। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन मारा गया है पीयूष ग्रंथि। ठीक है, देख लीजिएगा सही है या गलत है, कौन सा आंसर होगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि बच्चों को मदद मिल सके, जो एग्ज़ाम दिए हैं उनको हेल्प मिल सके, कौन सा आंसर सही होगा। ठीक है, निम्न में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है। ठीक है, इसमें ऑप्शन लगाया गया है I R square. Question number चौंतीस, तांबे की तार की एक आयताकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में ध्रुवीय गति कर रही है, इस कुंडली में प्रवेश विद्युत धारा की दिशा में कितने परमाणु परिभ्रमण सॉरी के पश्चात परिवर्तन होता है। ठीक है, ऑप्शन मारा गया है आधे। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखते हैं। निम्न निम्नांकित में से कौन पुनरु पुनरुद्वहन का उदाहरण है। इसमें ऑप्शन मारा गया है हाइड्रा। ठीक है, देख लीजिएगा कौन सा सही होगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, कौन सा अजैव निम्नीकरणीय कचरा है। ऑप्शन दिया गया है इसमें सी थर्मोकोल। ठीक है, देख लीजिएगा कौन सा आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 23 दिया गया है, स्परागण तथा परपरागण में अंतर लिखें। क्वेश्चन नंबर 24, जैविक आवर्धन से क्या आप समझते हैं, क्या समझते हैं? ठीक है, ठीक है, देख लीजिए। अपने विद्यालय को पर्यानुकूलित बनाने के लिए दो सुझाव दें। क्वेश्चन नंबर 26, पादप में भोजन स्थान स्थानांतरण कैसे होता है? ठीक है, अब यहाँ पे long type, long answer type question लिखा गया है। इसमें पहला क्वेश्चन है, मानव पाचन तंत्र का स्वस्थ नम, नम, नामांकित चित्र बनाकर <clears throat> पाचन क्रिया को समझाइए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 28, मानव मस्तिष्क की संरचना का वर्णन करें। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं, देख लीजिए। क्वेश्चन का उल, वो नंबरिंग इधर उधर हो गया है। ठीक है, आप देख लीजिएगा, क्वेश्चन आप में किसी दूसरे नंबर पे होगा, इसमें दूसरे नंबर पे होगा। खाद्य पदार्थ के डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि, ऑप्शन इसमें दिया गया सी, देख लीजिएगा सही है गलत। निम्न में से कौन सा अंग संवेद संवेदी ग्राही नहीं है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 31, समांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोधों की संख्या घटने घटने के उपरांत संयोजित प्रतिरोधों का कुल प्रतिरोध, ऑप्शन यहाँ पे सी मार, ए मारा गया है, बढ़ता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 32, समजात अंगों का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर सी मारा गया है, आलू और घास के ऊपरी भोरतारी। ठीक है, चलिए देखते हैं और क्वेश्चन कैसे हैं। यहाँ पे सेक्शन बी दिखाया जा रहा है, देखिए सेक्शन बी है नॉन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। चार क्वेश्चन होंगे, प्रत्येक दो मार्क्स के होंगे। Question number one, question number two, question number three and question number four. ठीक है, देख लीजिए इन्हें। ठीक है, मैं क्वेश्चन पढ़ के सुना दे रहा हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर वन है, हम वाहनों में उत्तल दर्पण को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में वरीयता क्यों देते हैं? ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है, सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तुओं को सुपस सुस्पष्ट क्यों नहीं देख पाते हैं? क्वेश्चन नंबर थ्री है, अपवर्तनांक को परिभाषित करें। हीरो, हीरे का अपवर्तनांक 2.42 है, इस कथन का क्या अभिप्राय है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर, उत्तर दर्पण के प्रधान अक्ष पर रखे बिंब के प्रतिबिंब के लिए एक किरण आरेख खींचे और प्रतिबिंब की प्रकृति, आकार एवं स्थान को लिखें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव, विद्युत धारा क्या है? विद्युत धारा का एसआई मात्रक लिखें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक विद्युत लैंप का अपवर्तनांक sixty watt comma two twenty volt है, जो विद्युत आपूर्ति की वोल्टता हंड्रेड वोल्ट से जुड़ा है। लैंप द्वारा विद्युत आपूर्ति से कितनी धारा ली जाती है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन, भूसंपर्क तार क्या है, इसका क्या कार्य है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट, सूर्योदय के समय सूर्य रक्ताभ क्यों प्रतीत होता है? ठीक है, देख लीजिए ये क्वेश्चन है, ये इसका आंसर का बना के रखा गया है, आप देख लें इसे, इसमें देख लीजिएगा, हो सकता है कोई आंसर गलत भी हो। जो जो गलत होगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, क्योंकि ये किसी बच्चे का सॉल्व किया गया पेपर है, मैंने लेके आप मैं लेके आपको बता रहा हूँ कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, चलिए long long answer type question, ये पाँच नंबर के क्वेश्चन होंगे। ठीक है, एक क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे, निम्न निम्नलिखित अभिक्रियाएं क्या हैं? क्वेश्चन नंबर उन्नीस, अयस्कों के अयस्कों से धातु के निष्कर्षण में प्रयुक्त चरणों को लिखिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है। ठीक है, यहाँ पे बायोलॉजी लिखा गया है, देखिए बायोलॉजी सेक्शन पे पूछा गया शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, चार क्वेश्चन होंगे, प्रत्येक दो मार्क्स के होंगे। पहला, स्व स्वयं पोषी पोषण तथा विषम पोषी पोषण में क्या अंतर है? एक क्वेश्चन नंबर इक्कीस, हार्मोन क्या है? दो पादप हार्मोन का नाम लिखें। क्वेश्चन नंबर बाईस, गर्भ निरोधक युक्तियां अपनाने के क्या कारण हो सकते हैं? ठीक है, क्वेश्चन नंबर बाईस है, देख लीजिए।
चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बीस पे आते हैं। कौन सा अभिलक्षण दशागत नहीं है? बाल की प्रकृति यहाँ पे ऑप्शन मारा गया है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, आधुनिक आवर्त सारणी के समूहों की संख्या है। ऑप्शन हो जाएगा बी एट। ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस, ग्लूकोज के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? ठीक है, इसका आंसर देख लीजिएगा, कोई टिक नहीं किया गया है। शुद्ध जल का पीएच मान होता है, इसका तो सेवन आंसर होगा दोस्तों, ये गलत हो जाएगा सिक्स। ठीक है, देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस वर्ण का तरंगदैर्ध्य सबसे बड़ा है? तो वेवलेंथ सबसे बड़ा किसका होता है? तो रेड कलर का होगा। देख लीजिएगा, इसका आंसर ये हो जाएगा। ठीक है, सारा क्वेश्चन मैंने बता दिया दोस्तों। ठीक है, देख लीजिएगा, आप क्वेश्चन मिला लीजिएगा। अगर आप एग्जाम दिए हैं तो आपको पता होगा कौन सा आंसर होगा कौन सा नहीं। अगर आप एग्जाम नहीं दिए हैं तो देख लीजिए कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कैसे क्वेश्चन आए हैं। इस बार बिहार बोर्ड के एग्जाम में मैट्रिक की परीक्षा में साइंस का क्वेश्चन कैसा रहा मैंने आपको बता दिया। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नए न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।